Hello everyone, welcome to Anthro World Education. So आज जो है हम डिस्कस करेंगे UPSC 2023 के पेपर वन के आंसर की के बारे में। तो बिना टाइम वेस्ट के सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं पहला question, Jhelum river passes through the Wular lake, ये करेक्ट आंसर है। Krishna river directly feeds into the Kolleru lake. देखिए इस क्वेश्चन में डायरेक्टली रिलेट करती हैं चीज़ें, लेकिन यहाँ पे कुछ वाटर स्ट्रीम्स हैं जो इसको कनेक्ट करती हैं, जैसे बुदामेरू या फिर तमिलेरू, ये स्ट्रीम्स होती हैं जिसके थ्रू ये कनेक्ट करता है। तो ये माइट भी ये भी सही हो सकता है। और इस क्वेश्चन में ये गंडक रिवर नहीं होगा, ये बूढ़ी गंडक रिवर होगा। तो यहाँ पे हमारे दो स्टेटमेंट सही हैं, हो, हो सकते हैं। तो मे बी ये डायरेक्टली वाला जो ऑप्शन है यहाँ पे ये गलत भी हो सकता है, तो हम इसे मान के चलते हैं कि ये यहाँ पे ऑप्शन बी सही होगा। सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं। ये वाला ऑप्शन है ये सही है। दूसरा जो ऑप्शन है मुंद्रा पोर्ट, ये वाला ऑप्शन भी सही है। और जो थर्ड है विशाखापट्टनम पोर्ट, ये गलत है, ये होगा जवाहरलाल नेहरू पोर्ट महाराष्ट्र। तो यहाँ पे हमारे दो पेयर सही हैं। थर्ड हम देखते हैं कि कौन-कौन से इसमें डेसिडुअस ट्री हैं। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन जो है ये नहीं होगा, और दूसरा जो महुआ और टीक है ये दोनों डेसिडुअस ट्री हैं। जैकफ्रूट जो है वो एवरग्रीन ट्री होता है। तो यहाँ पे भी हमारे दो ऑप्शन सही हैं। फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं, एरेबल एरिया के बारे में पूछा कि इंडिया के पास ज़्यादा एरिया है चाइना के कंपेयर में, तो ये जो ऑप्शन है ये सही है। जो सेकंड हम देखेंगे इरिगेटेड एरिया से रिलेटेड, ये स्टेटमेंट गलत है, और एवरेज प्रोडक्टिविटी पर हेक्टेयर के मामले में ये भी गलत है। तो यहाँ पे सिर्फ एक स्टेटमेंट सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि कौन सा बेस्ट एग्जांपल है repeated falls in the sea level. तो यहाँ पे हमारा जो सही आंसर होगा वो होगा D, Rann of Kutch. Six question देखते हैं। तो यहाँ पे इल्मेनाइट और रूटाइल की बात की जा रही है कि ये किस ओर से रिलेटेड है, तो ये है टाइटेनियम। सेवन क्वेश्चन हम देखते हैं कि जो third fourth of the world's cobalt है, ठीक है, ये किसके द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है, तो ये होगा आपका Democratic Republic of Congo, C. Next question देखते हैं कि इसमें से कौन सा पार्ट जो है वो कॉन्गो बेसिन का है, तो इसमें होगा कैमरून। कैमरून जो है वो पार्ट ऑफ कॉन्गो बेसिन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अमरकंटक हिल जो है वो कॉन्फ्लुएंस ऑफ विंध्या और सह्याद्री रेंज पे है, तो ये चीज़, ये क्वेश्चन, ये स्टेटमेंट गलत है। सेकंड स्टेटमेंट जो है ये भी गलत है, क्योंकि जो बिलीगिरी रंजन हिल है ये कर्नाटका में है, और यहाँ पे जो अमरकंटक हिल्स है ये विंध्या और सतपुड़ा रेंज के कॉन्फ्लुएंस पे है। थर्ड जो है ये ईस्टर्न घाट से रिलेटेड है, तो ये भी गलत है। तो यहाँ पे कोई भी स्टेटमेंट सही नहीं है। टेंथ क्वेश्चन देखते हैं, तो यहाँ पे जो फर्स्ट स्टेटमेंट है ये गलत है, सेकंड स्टेटमेंट जो है ये भी गलत है, थर्ड स्टेटमेंट जो है ये भी गलत है। तो यहाँ पे वाराणसी की जगह ये, ये कोलकाता होगा in the West Bengal. Second statement में जो है चियांगमई की जगह पे मासूट होगा और ये डिब्रूगढ़ एंड सूरत ना होगा, ये सिलचर और पोरबंदर होगा। तो यहाँ पे सारे स्टेटमेंट गलत हैं, तो ये यहाँ पे ऑप्शन डी होगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो आपका सी ऑप्शन सही होगा। दूसरा स्टेटमेंट जो है वो रॉन्ग है और पहला स्टेटमेंट जो है वो सही है। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे आते हैं। फर्स्ट जो है आपका स्टेटमेंट वो सही है और जो सेकंड स्टेटमेंट है ये गलत है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन होगा ये होगा सी। थर्ड क्वेश्चन में देखते हैं, तो जो इन्वेजिव स्पीसीज स्पेशलिस्ट ग्रुप की बात हो रही है तो ये रिलेटेड है आई यू सी एन से। फोर्टीन में देख लेते हैं कि इसमें से कौन सा जो है वो नॉक्टर्नल है। तो इसमें जो है लॉयन टेल्ड मकाक ये नहीं होगा और ये मालाबार सीवेट और सांबर डियर ये दोनों होगा। तो हमारे पास यहाँ पे दो पेयर्स जो है वो सही हैं। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं, इसमें से कौन सा जो है वो वैगल डांस करता है, तो ये है हनी बीज, फिफ्टीन का सी। सिक्सटीन का देखते हैं तो सारे ही स्टेटमेंट्स वो सही हैं, सिक्सटीन का होगा डी। सेवनटीन क्वेश्चन को देखते हैं, तो यहाँ पे जो पहला है ये चीज़, ये स्टेटमेंट ये गलत होगा, सेकंड स्टेटमेंट सही है, थर्ड स्टेटमेंट सही है। तो यहाँ पे दो पेयर्स सही होंगे, सेवनटीन का बी सही होगा। एटीन की बात कर लें तो एटीन क्वेश्चंस में जो स्टेटमेंट्स हैं तीनों ही स्टेटमेंट सही हैं, तो यहाँ पे आपका आंसर होगा सी। नाइनटीन में देखते हैं तो नाइनटीन में आपका जो सही आंसर है वो है बी होगा। ट्वेंटी क्वेश्चन में देखते हैं तो ट्वेंटी में सारे ही ऑप्शंस सही हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन को हम बाद में देखेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखते हैं तो यहाँ पे जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ए। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, तो इस क्वेश्चन को भी हम बाद में देखेंगे। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर को देखते हैं, तो स्टेरिलाइजेशन की बात हो रही है तो ये conducting the open market operations. Next है twenty six, small farmer large field, तो इसमें आपका जो सही आंसर होगा वो होगा बी। ट्वेंटी सेवन की बात कर लेते हैं तो ट्वेंटी सेवन में आपके तीनों ही स्टेटमेंट सही हैं, तो इसमें होगा सी।
28 की बात कर लें तो 28 में आपका एक स्टेटमेंट गलत है, ये इंटेंजिबल इन्वेस्टमेंट नहीं होता है। तो रिकॉग्निशन, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी और मेलिंग लिस्ट ऑफ क्लाइंट्स, ये तीन ऑप्शंस आपके सही हैं, तो यहाँ पर होगा आंसर सी। 29 में देखते हैं तो 29 में आपका जो आंसर होगा वो होगा बी। 30 क्वेश्चन देखते हैं, इसमें आपका आंसर होगा सी।